हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर आशीष ईश्वरदास अग्रवाल है। मैं paediatrician, child specialist, Nanded, Maharashtra में प्रैक्टिस करता हूँ। मेरा नया वीडियो डिलेड स्पीच इस पर है। अगर आपका बच्चा देर से बोल रहा है तो इस वीडियो को जरूर देखिए, जिससे आपको ट्रीटमेंट में डेफिनेटली फ़ायदा होने वाला है। Delayed speech is a very common problem, क्योंकि ये निगलेक्टेड प्रॉब्लम है। मैक्सिमम पेरेंट्स को यही नहीं पता होता है कि नॉर्मल माइलस्टोन्स क्या है। ज़्यादातर पेरेंट्स सिर्फ बच्चों के वजन पे ध्यान देते हैं। कुछ कुछ पेरेंट्स वजन के साथ साथ फिजिकल डेवलपमेंट, जैसे बच्चा गर्दन कब पकड़ता है, बैठता कब है, खड़ा कब होता है, चलता कब है, इस पे ध्यान देते और स्पीच, कोऑग्निटिव और सोशल डेवलपमेंट पे डेफिनेटली पेरेंट्स ध्यान नहीं देते। इसलिए मैं आप पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि मेरे बच मेरे वीडियो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, जहाँ पे बच्चे के ओवरऑल डेवलपमेंट के बारे में बताया गया, उसको जरूर देखिए, जिससे आपको पता चलेगा कि आपका बच्चा बराबर डेवलप हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले हमें नॉर्मल माइलस्टोन समझना है। डिलेड बोलने के पहले नॉर्मल क्या ये अगर हम समझ पाते हैं तो हमें आसानी होती है डायग्नोसिस में। जैसे तीन महीने का बच्चा आ, ई, उ ऐसे शब्द बोलता है। अगर आवाज़ आती है राइट हैंड साइड से तो वो राइट हैंड साइड की तरफ पलट के देखता है। छः महीने का बच्चा दा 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 दा, बा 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 ऐसे शब्द बोल सकता है। इसके अलावा उसको अगर नाम से बुलाते तो नाम की तरफ पलट के देख सकता है। एक साल का बच्चा एक मीनिंगफुल वर्ड जैसे आई, बाबा, मम्मी, इस तरह के शब्द वो बोल सकता है। इसके अलावा सिंपल कमांड जा पांच, जैसे ताली बजाना, बाय बाय करना, ये भी वो सीख जाता है। डेढ़ साल का बच्चा चार से पांच मीनिंगफुल वर्ड बोलता है और इसके अलावा उसको अगर हम सिंपल कमांड देते जा वहां से गिलास लेके आ, तो उसको वो फॉलो करता है। दो साल का बच्चा सेंटेंसेस बनाना शुरू करता है, जैसे दो से चार शब्दों को वापरता है, पानी दे या मुझे पानी दे। इसके अलावा अगर घर के जो कॉमन लोग हैं उनके सबको नाम से वो पहचानता है और नाम बोल भी पाता है और बॉडी पार्ट्स को भी वो बता पाता है। तीन साल का बच्चा काफ़ी अच्छे से बात करना शुरू कर देता है इवन स्ट्रेंजर्स के साथ, और पचास से ज़्यादा शब्द चीज़ों को वो इजीली आइडेंटिफाई करता है और उसको लर्न होता है। तो कॉमन Causes क्या क्या है? Lack of stimulation is the commonest cause of delayed speech, जहां पे बच्चे को स्टिमुलेट नहीं करते, बच्चों से बात नहीं करते। ज़्यादातर ये जहाँ पे न्यूक्लियर फैमिली है, पर्टिकुलर मेट्रोज में, बड़े बड़े सिटीज़ में जहाँ पे ग्रैंड पेरेंट्स नहीं रहते हैं, वहाँ पर देखा जाता है। वर्किंग पेरेंट्स है या डिस्टर्ब फैमिली एनवायरनमेंट है जहाँ पे बच्चों को ज़्यादा स्टिमुलेशन नहीं दिया जाता है, उसके वजह से बच्चों की स्पीच डिलेड होती है। तो हमें करना क्या है? हमें जॉइंट फैमिली को कंटिन्यू करना है, जो हमारी पुरानी ओल्ड ट्रेडिशन है। अगर जॉइंट फैमिली पॉसिबल नहीं है तो एटलीस्ट छः छः महीने के लिए, तीन तीन महीने के लिए दादा, नाना, नानी इनको आपको घड़ी घड़ी बुलाना चाहिए।
और सबसे इंपॉर्टेंट, आपको प्रायोरिटी अपने बच्चों को देना चाहिए, ना कि जॉब या सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। और जो पेरेंट्स बच्चों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करते वो बच्चे काफ़ी डेवलप होते, सिर्फ स्पीच में नहीं, कॉग्निटिव, सोशल, इमोशनल और फिजिकल डेवलपमेंट में भी। और अर्ली स्टिमुलेशन प्रोग्राम काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है अगर आपके बच्चे का स्पीच डिलेड है, जो हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। दूसरा कॉज है हियरिंग लॉस। अगर आपके बच्चे को सुनाई नहीं देता तो that is a very common cause. बहुत सारे पेरेंट्स को लगता है कि हमारे बच्चे को सुनाई देता क्योंकि बच्चा होशियार होता है, वो हर एक्टिविटी इशारों से, आंखों से इजीली करता है। सभी मुक्के बच्चे, मुक्के और बहरे बच्चे होशियार होते हैं, लेकिन उनको सुनाई नहीं देता, और जब उनको सुनाई नहीं देता इसलिए वो बोल नहीं पाते। तो हमें कैसे आइडेंटिफाई करना है? जैसे मैंने मेरे माइलस्टोन्स में बताया, अगर बच्चा नाम को रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, आवाज़ की तरफ नहीं देख रहा है, स्टार्टल नहीं कर रहा है जोर की आवाज़ पे, या दूसरे रूम में बड़े बच्चों को दूसरे रूम से आवाज़ देते हैं, अगर वो नहीं आता है तो शायद आपके बच्चे को हियरिंग लॉस है। अगर आपको ऐसा लगता है तो इमीडिएटली आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए, जहां पे डॉक्टर आपको अलग-अलग प्रकार के हियरिंग असेसमेंट टेस्ट बता सकता है। तो इसका ट्रीटमेंट क्या है? Again early stimulation is a very important part of treatment. अगर माइल्ड हियरिंग लॉस है तो हियरिंग एड दिया जाएगा, जैसे आप चित्र में देख सकते हैं। अगर सीवियर हियरिंग लॉस है तो आपको कॉक्लियर इम्प्लांट के सिवा दूसरा ऑप्शन नहीं होता है। Neuro developmental problem is also important cause, जहां पे बच्चे का फिजिकल डेवलपमेंट नॉर्मल होता है। जैसे मैंने कहा कि पेरेंट्स फिजिकल डेवलपमेंट हो गया, जैसे एक सवा साल का बच्चा अगर चलता है तो उनको लगता है सब कुछ सही है, लेकिन ऐसे बच्चों का लैंग्वेज, सोशल और कॉग्निटिव डेवलपमेंट डिलेड होता है और हियरिंग नॉर्मल होता है। और commonest example autism is a very common problem, Down syndrome, इस तरह के प्रॉब्लम होते हैं। तो इसका सोल्यूशन क्या है? इसका प्रॉपर डायग्नोसिस होना इंपॉर्टेंट है और डायग्नोसिस के हिसाब से बच्चों को ट्रीटमेंट दी जाती है। Again early stimulation is a part of the treatment. Global development delay, इसमें बच्चों का physical development, cognitive, social, emotional हर प्रकार के डेवलपमेंट डिलेड होते हैं। जनरली न्यूबॉर्न फेज में ये प्रॉब्लम क्रिएट होता है, जैसे बर्थ एस्फिक्सिया या जेनेटिक प्रॉब्लम या बच्चा प्रीटर्म होता है। तो इसका ट्रीटमेंट क्या है? अगेन प्रॉपर डायग्नोसिस और डायग्नोसिस के हिसाब से ट्रीटमेंट रहेगी। Again early stimulation is a important part of treatment. तो another cause is slow learner. ये बच्चे जनरली देर से चलते हैं, हर काम देर से करते हैं। जैसे डेढ़ साल के बाद चलेंगे, ढाई से तीन साल के बाद बोलना शुरू करेंगे। बच्चे बहुत शांत स्वभाव के दिखते हैं और काफ़ी क्यूट होते हैं। तो ज़्यादातर पेरेंट्स को लगता है बच्चा शांत है और बहुत अच्छा है, लेकिन अगर आपका बच्चे का माइलस्टोन्स, जैसे मैंने कहा ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के हिसाब से नहीं हो रहा है, तो शायद वो स्लो लर्नर है और आगे चल के ऐसे बच्चे पढ़ाई में भी काफ़ी पुअर होते हैं। तो इसका ट्रीटमेंट क्या है?
Again early diagnosis treatment and early stimulation program for overall development, सिर्फ स्पीच के लिए नहीं, ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो अर्ली स्टिमुलेशन प्रोग्राम क्या होता है? डेढ़ साल तक के बच्चों के लिए बच्चों के साथ कंटिन्यू बात कीजिए। जितने भी फैमिली मेम्बर्स है, जब भी बच्चा खेलता है, एक्टिव है, उससे बात कीजिए। एक रनिंग कॉमेंट्री टाइप आप बात कर सकते हैं, जैसे आप बच्चों को खिला रहे, देख मैंने स्टील का चमचा ली, दाल का पानी ली, मैं आपको दूध पिला रही हूँ, इस तरह की आप रनिंग कॉमेंट्री बच्चे के साथ कंटिन्यू कीजिए। इसके अलावा जब बच्चा छोटा होता है, जैसे चार पाँच महीने का, तो उसको शब्द सिखा सकते हैं, आ ई उ। छः से नौ महीने के बच्चों के लिए दा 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 दा, बाबा बाबा, उसको बोलिए भी और उसको बोलने के लिए एंकरेज भी कीजिए। इसके अलावा बच्चा एक साल का हो जाता है तो उसको एनिमल की आवाज़, जैसे मियाओ मियाओ, बिल्ली मियाओ मियाओ करती, डॉग भो भो करता, इस तरह के भी वर्ड आपको उसको सिखा सकते हैं। और जब एक साल के थोड़ा ऊपर हो जाता है तो उसको पहला वर्ड आई, मम्मी, पप्पा, इस तरह के वर्ड आप उसको सिखा सकते हैं। इसके अलावा जब भी बच्चा बच्चा आपकी तरफ देखता है, उसके साथ इंटरेक्ट कीजिए, कुछ भी बात कीजिए, जैसे बारिश गिर रही है, ठंडा मौसम है, गर्मी है, इस तरह के से बात कीजिए और उसको एंकरेज कीजिए बोलने के लिए। जब भी वो आ ऊ रिस्पॉन्ड देता है तो उसको उसको रिस्पॉन्स दीजिए, जिससे बच्चे की स्पीच डेवलपमेंट डेफिनेटली फास्ट हो सकती है। जब भी बच्चा आपकी तरफ हंसता है, फेशियल एक्सप्रेशन देता है, तो आप उसको उस तरह से हंसना भी है और फेशियल एक्सप्रेशन के साथ कुछ शब्द बोलना है, जिससे बच्चों का डेवलपमेंट अच्छे से हो सके। इसके अलावा बच्चों को एक साल के बच्चों को टाटा बाय बाय इस तरह से भी सिखा सकते हैं। और पी के पूबो, मतलब जैसे चेहरे पे कपड़ा रखिए, जैसे बच्चा सामने आता है कपड़ा हटाइए और जोर जोर की हंसीए तो बच्चा भी हंसेगा और उसको कुछ शब्द बोलिए जिससे वो बोलने के लिए एंकरेज होगा। डेढ़ साल के ऊपर के बच्चों के लिए एनसाइक्लोपीडिया, मतलब जो भी चीज़ आप उसको बता रहे हैं और नॉलेज की तरह बताना है, जैसे फ़ैन है, ये ट्यूबलाइट है, यहाँ से फ़ैन का बटन दबाए तो फ़ैन चालू होता है। जैसे आप रोड पे जाते हैं तो ये गाड़ी है, ये टू व्हीलर है, ये कार है, इस तरह का आपको नॉलेज देना है। इससे बच्चे की स्पीच डेवलपमेंट भी होती है और बच्चे का कॉग्निटिव डेवलपमेंट भी होता है और बच्चे का नॉलेज भी काफ़ी बढ़ता है। जैसे बच्चा डेढ़ साल के ऊपर हो जाता है, वो कुछ चीज़ मांगने के लिए हाथ दिखाता है तो उसको एंकरेज कीजिए, क्या चाहिए आपको समझ गया। जैसे वो हाथ दिखाने का आपको ध्यान में आ रहा है उसे पानी चाहिए तो इमीडिएटली पानी मत दीजिए, उसे बोलने की कोशिश कीजिए, उसको बोलने के लिए प्रेरित कीजिए। अगर वो मम दो बोला तो भी आप उसकी ताली बजा सकते हैं। अच्छा पानी देना है, इस तरह से आप बोल के उसको पानी दीजिए। इसके अलावा बच्चों को खेलने के लिए दूसरे बच्चों के साथ एंकरेज कीजिए। जैसे बच्चा बाहर जाके दूसरे बच्चों के साथ खेलता है तो उसका स्पीच डेवलपमेंट, कॉग्निटिव डेवलपमेंट और सोशल डेवलपमेंट भी होता है। Three step develop stage speech development क्या होती है? थ्री स्टेप में क्या है कि जैसे बच्चा डेढ़ साल के ऊपर जाता है तो आपको क्या करना है, पहली स्टेप में फाइव कॉमन ऑब्जेक्ट जैसे फ़ैन है, ये लाइट है, ये घड़ी है, ये मोबाइल है, इस तरह के पाँच कॉमन ऑब्जेक्ट उसको दिखाना है। एक पाँच से सात दिन तक दिखाने के बाद उसको पूछना फ़ैन किधर है, तो बच्चा उंगली बताएगा वहाँ फ़ैन है। मोबाइल किधर है तो वो बताएगा उंगली मोबाइल की तरफ। तो जब वो हर चीज़ की तरफ बताने लग जाता है तो थर्ड स्टेप में जाना है और थर्ड स्टेप में आपको उंगली बताना है फ़ैन की तरफ और उसको पूछना है क्या है। अगर उसको फ़ैन नहीं भी बोलने आता है और फ भी बोलता है तो उसको वेरी गुड कहना है। इस तरह से जब वो पांच शब्दों को बोलना शुरू कर देता है, प्रॉपर नहीं भी बोलता है तो भी चलेगा, पांच शब्दों को बोलना शुरू करता है तो नए पांच ऑब्जेक्ट आपको उसको सिखाना है। इस तरह के स्पीच डेवलपमेंट से बच्चे डेफिनेटली काफ़ी जल्दी बोलना सीख जाते हैं। जब बच्चा ढाई साल के ऊपर हो जाता है तब क्या करना है, बड़े बड़े चित्रों की स्टोरी बुक लाना है और वो पढ़ना है, जिससे बच्चों का ओवरऑल डेवलपमेंट इंक्लूडिंग स्पीच अच्छे से होता है। अलग अलग प्रकार के पोएम हम आप सिखा सकते हैं, जैसे जॉनी जॉनी यस पप्पा, और बच्चों को उसके उम्र के बच्चों के साथ या बड़े बच्चों के साथ खेलने के लिए एंकरेज करना है, जिससे उसका ओवरऑल डेवलपमेंट हो सके। और एक बात आपको यहाँ ध्यान देना है कि कुछ बच्चे इस उम्र में थोड़ा सा तोतला टाइप बोलते हैं, तो आप उसके साथ उस तरह से बात मत कीजिए, इससे बच्चों को आदत पड़ जाती है। कभी भी बच्चों के साथ तोतला नहीं बोलना चाहिए। I hope ये वीडियो देखने के बाद आपको डेफिनेटली स्पीच का जो प्रॉब्लम है आपके बच्चों में फ़ायदा होगा। अगर आपको फ़ायदा होता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए। इसके अलावा अगर आपको कुछ पूछना है तो कमेंट बॉक्स में आप लिखिए, मैं उसका जवाब डेफिनेटली आपको दूंगा। और इसके अलावा इस वीडियो को प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिए। हम वीडियो बनाने के अलावा मैंने दो बुक लिखा हूँ, छः साल के नीचे के बच्चों के लिए हसत खेलत बाल विकास और छः साल के ऊपर के बच्चों के लिए बाल संस्कार। इस बच इस बुक में बच्चों का overall development, discipline, social development, emotional development, हर प्रकार के डेवलपमेंट के बारे में अच्छे से इंफॉर्मेशन दी गई, जिससे आपको डेफिनेटली फ़ायदा होने वाला है। मैं अलग अलग प्रकार के ब्लॉग्स लिखता हूँ, वीडियोस बनाता हूँ। अगर आप वो देखना चाहते हैं रेगुलरली तो सामने दिया वाले सोशल साइट्स पे आप ज्वाइन कर लीजिए, आप इसको रेगुलरली वीकली डेफिनेटली आप देख पाएंगे। इसके अलावा मैं पीडियाट्रिशियन आप सब जानते हैं, लेकिन मैं काउंसलिंग सेंटर भी चलाता हूँ, जहाँ पे कुछ बच्चे बहुत शरारती होते हैं, कुछ बच्चे डिसिप्लिन में नहीं आते, टीवी बहुत ज़्यादा देखते, पढ़ाई नहीं करते, पढ़ाई करते तो भी मार्क्स नहीं मिलते, इस प्रकार के बच्चों की हम काउंसलिंग करते हैं। अगर आप काउंसलिंग सेंटर आना चाहते हैं तो हमारे हॉस्पिटल डेफिनेटली आइए, लेकिन अगर आप नांदेड़ के बाहर रहते हैं तो आप ऑनलाइन काउंसलिंग कर सकते हैं। सामने दिए गए वो मोबाइल नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज भेजिए तो हम आपको ऑनलाइन काउंसलिंग की भी सुविधा दे सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thank you, thank you very much.